नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ बाइस्कोप। इस वक्त आपके साथ मैं हूं शांभवी सिंह और बढ़ते हैं खबरों की ओर। राजधानी पटना में कौमी एकता की मिसाल पेश करते हुए मुस्लिम समुदाय के लोग एक बार फिर छठ पर्व के लिए गंगा घाट की सफाई में जुट गए हैं। बता दें कि चार दिनों तक चलने वाले लोक आस्था के mahaparv chhathpooja nahayekhaye के साथ शुरू हो गया है। छठ व्रतियों को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो, इसके लिए दर्जनों मुस्लिम महिला कौमी एकता की मिसाल पेश कर गंगा घाट की सफाई में लग गई हैं। सफाई करते मुमताज जहां ने कहा कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, क्योंकि हम भारत के नागरिक हैं और इस देश में रहने वाले सभी भारतीय हैं, इसीलिए एक दूसरे के पर्व में हम लोग मिलकर सहयोग करते हैं। उन्होंने कहा कि chhathpooja लोक आस्था का प्रतीक है, इस पूजा में सबको आगे आना चाहिए क्योंकि हम सभी भारत माता के संतान हैं। chhathpooja सफाई और स्वच्छता का प्रतीक है, इसलिए हम सभी दर्जनों मुस्लिम महिला गंगा घाट की सफाई कर रहे हैं।
ऊपर उठाइए। हाँ, ये हुआ। साफ सफाई का खास ख्याल रखा जाता है। ऐसे अवसर पर जगह जगह सफाई होती है। बीस सालों से जो है मुस्लिम महिलाएं साफ सफाई में जो काम ले रही हैं, हिस्सा ले रही हैं, काम कर रही हैं। गंगा घाट तक आने वाले जो रास्ते हैं, गंगा घाट है, वहाँ पे कहाँ पे क्या कमी रह गई है सफाई में, उसको निगरानी करती हैं और अपने हाथों से सफाई करती हैं। और वो मुस्लिम महिलाएं हैं जो घर में रहने वाली हैं, पर्दे में रहने वाली हैं, पर्दा नहीं है और उनके घर में खुद साफ सफाई का काम जो है नौकर चाकर करते हैं, लेकिन वो बड़ा हौसला के साथ जो है वो आगे आती हैं, इस काम को करती हैं कि समाज को हमको कैसे बेहतर बनाना है, हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल को कैसे काम करना है, इस अटूट रिश्ता को हम लोग को और भी मजबूत बनाना है, ताकि समाज में जो दूसरे लोग हैं जो गंदगी फैलाने का काम करते हैं, नफरत की दीवार खड़ा करते हैं, ऐसे लोगों को जो है हम लोग जो है वो ये कहना चाहते हैं हम लोग कि आप लोग भी आगे आइए और बेहतर समाज का निर्माण करने के लिए कदम से कदम मिला के हम लोग साथ में चले।